Hello everyone, good evening, welcome. So आज हम करेंगे यार, पहले डिसाइड तो मैंने कल बोला था कि मैथ्स करने को, बट यार वो नहीं हो पाया क्योंकि उसके ना आज थोड़ा सा स्लाइड्स नहीं बन पाई। सो कोई नहीं, आज हम कर लेंगे हिस्ट्री अपनी, जितने भी Modern Indian History हमारी बची हुई थी, ठीक है, तो उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपके Afcat में आते हैं वो हम आज करेंगे, ठीक है। एंड जो मैथ्स की वीडियो है वो मैं कल डाल दूंगा, ओके, जिसमें हम पढ़ेंगे percentage, profit and loss, discount, ये सब वगैरह, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट, ओके। बस आपको नोट्स बनाने हैं, ठीक है, एंड then पढ़ते रहना उन्हीं को बस, ठीक है। ओके, स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन, आज की वीडियो में हम करेंगे अपना Modern Indian History for AFCAT. So first question क्या है आपका कि who was the person behind the conversion of East India Company into a regional power. तो जो पहले जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ठीक है, आपको बताना कि वो जब इंडिया में आए थे तो वो आए थे एक मतलब ट्रेड कंपनी की तरह आए थे कि वो व्यापार करने आए थे यहाँ पे, बट धीरे धीरे they turn into a regional power, ठीक है। तो हमें बताना है कि who was the person behind that, ठीक है। सो रॉबर्ट क्लाइव थे, ठीक है, जो थे behind conversion of East India Company into a regional power, ठीक है। और उन्होंने एक और काम किया था, इन्होंने क्या काम किया था, ही इंट्रोड्यूस्ड ड्यूअल सिस्टम, ठीक है। जो ड्यूअल सिस्टम होता था गवर्नमेंट का, वो इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था। अगर एग्जाम में ये आए कि ये, ये तो आपका एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है, who was the person behind conversion of East India Company into a regional power, ठीक है, तो वो थे रॉबर्ट, रॉबर्ट क्लाइव। लेकिन अगर ये पूछा जाए कि who introduce dual system in India, तो वो भी यही थे रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है। एंड कब किया था, ये किया था 1765 में, ठीक है। ड्यूअल सिस्टम कब, 1765 में, ओके। एंड ये लेटर क्या, इसको अबोलिश किसने किया था ड्यूअल सिस्टम को? So it was abolished by Warren Hastings. And कब अबोलिश किया था इसको? It was abolished in 1772, ठीक है। तो एक क्वेश्चन से आपके तीन क्वेश्चन हो गए आप, आपके, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या है कि first British factory in India was at, हमें बताना कि जो ब्रिटिश की पहली फैक्ट्री जो इंडिया में लगी थी वो कहाँ पे लगी थी, ठीक है। देखो तो वो पहली फैक्ट्री वो लगी थी हमारी मछलीपट्टनम में, एंड ठीक है, एंड इन द ईयर 1611, ठीक है, 1611 में। लेकिन अगर पूछा जाए फर्स्ट टाइम परमानेंट फैक्ट्री कब थी, कहाँ लगी थी, तो फर्स्ट परमानेंट फैक्ट्री थी वो लगी थी हमारी कहाँ पे, सूरत में, That is in Gujarat and in the year 1613, ठीक है। लेकिन खाली ब्रिटिश फैक्ट्री पूछा जाए फर्स्ट तो वो लगी थी मछलीपट्टनम में इन 1611। लेकिन अगर फर्स्ट परमानेंट फैक्ट्री पूछे ब्रिटिश की इन इंडिया तो वो थी सूरत में 1613 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अपने। Third battle of Panipat was fought between. Third battle of Panipat कब हुई थी ये बताना है। तो सबसे पहले जो पानीपत की टोटल क्या हुई है, तीन बैटल्स हुई हैं पानीपत की, टोटल थ्री बैटल्स हुई हैं। तो तीनों के बारे में एक बार ज़रा पढ़ लेते हैं, ठीक है। जो फर्स्ट बैटल थी, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है, वो हुई थी गाइज हमारी on twenty first of April 1526। और किस किस के बीच में हुई थी? बाबर और उसके बीच में इब्राहिम लोदी के बीच में। बाब in this Babur defeated Ibrahim Lodi, Babur ने इब्राहिम लोदी को हराया था एंड फाउंडेड मुगल एम्पायर। ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ जो अपने मिडेवल हिस्ट्री की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाके प्लेलिस्ट में जी AFCAT GK की प्लेलिस्ट होगी एंड वहाँ पे Modern Indian History की, सॉरी मिडेवल हिस्ट्री की वीडियोज़ होंगी, वो आप देख लेना, ठीक है। वहाँ पे मैंने सब कवर किया है, ठीक है। सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, तो सेकंड बैटल हुई थी हमारी और कब हुई थी? ये हुई थी हमारी ऑन फिफ्थ ऑफ नवंबर 1556। किसके किसके बीच में हुई थी? अकबर एंड हेमू के बीच, बीच में हुई थी। अकबर डिफीटेड हेमू, ठीक है। एंड जो थर्ड एंड लास्ट जो बैटल हुई थी पानीपत की, वो कब हुई थी? तो गाइज वो हुई थी हमारी ऑन, ये थी फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी 1761, ठीक है। किस किस के बीच में हुई थी? ये हुई थी अहमद शाह अब्दाली एंड मराठास के बीच में। इसमें Ahmad Shah Abdali defeated Marathas. Okay, next question, which Mughal emperor gave Diwani rights to East India Company? तो क्या हुआ था कि जब इंडिया, अ, इंडिया में ब्रिटिशर्स आए, पहले तो वो आए थे ट्रेड करने, बट धीरे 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 वो एक रीजनल पावर में उन्होंने अपने आप को कन्वर्ट कर लिया। तो उसका जो पहला स्टेप था ना रीजनल पावर में कन्वर्ट होने का, वो यही था दीवानी राइट्स। और ये दीवानी राइट्स क्या थे, ये मतलब क्या थे, ये एक जो बंगाल, बिहार और उड़ीसा का जो रेवेन्यू कलेक्शन होता था ना, बंगाल, बिहार और उड़ीसा का मतलब जितना भी टैक्स कलेक्शन होता था, ठीक है, वो सब उसका आ गया था अंडर ईस्ट इंडिया कंपनी, वो ब्रिटिश की, अब इसके बाद से उसको ब्रिटिश लेंगे, ठीक है। एंड ये राइट जो किसने दिया था, तो ये राइट दिया था ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स को शाह आलम टू ने। क्या हुआ था कि एक बैटल हुई थी, it was known as battle of Buxar.
बैटल ऑफ बक्सर हुई थी ब्रिटिश और इसके बीच में, मुगल एम्परर था ये शाह आलम टू, ठीक है, जो कि हुई थी इन द ईयर 1764, जिसमें ये हार गया था। तो इसके बदले उसको देने देने पड़े थे दीवानी राइट्स। वो क्या थे, मतलब जो बंगाल, बिहार और उड़ीसा का टैक्स कलेक्शन का जो राइट था वो मिल गया था इससे ब्रिटिशर्स को, और ये उनका पहला स्टेप था toward conversion into a territorial power. Okay, एक था ये तो था दीवानी, एक था दस्तक, एक था दस्तक नाम की एक चीज़ थी। वो क्या थी, वो एक ट्रेड परमिट था जो कि मिला था किसको, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को ही दिया था। एंड किसने दिया था, it was given by Mughal emperor. एक मुगल एम्परर था that was Farrukh Siyar Farman. ये एक मुगल एम्परर था जिसने दिया था trade permit British East India Company को, एंड उसका नाम था Dastak. Okay, next question, Treaty of Surat 1775 was signed between East India Company and which Maratha personality. तो ट्रीटी ऑफ सूरत जो हुई थी हमारी, वो हमें बताना है किस किस के बीच में हुई थी। तो क्या हुआ था कि ट्रीटी ऑफ सूरत हुई थी हमारी 1775 में ईस्ट इंडिया कंपनी और किसके, रघुनाथ राव के बीच में। ये मराठा में क्या हुआ था कि पेशवा, मराठास में क्या होता था, पेशवा बनते थे। तो पेशवा में बनते थे तो क्या हुआ कि जब, मुझे डिटेल में तो याद नहीं है, तो कि रघुनाथ राव बनना चाहता था पेशवा, बट इसकी जगह पे बना दिया था किसी और को। तो रघुनाथ राव भाग गया ब्रिटिशर्स के पास, ठीक है, और देन ब्रिटिशर्स की इसने ली थी हेल्प, ठीक है, तो ब्रिटिशर्स ने इसकी हेल्प की थी, ठीक है, पेशवा बनने में। तो वो थी treaty of Surat that was signed in 1775 between Raghunath Rao and East India. Afcat point of view से आपको बस यही जानना जरूरी है कि किस किस के बीच में साइन हुई थी, ठीक है। इसके अलावा इसके बाद एक और ट्रीटी हुई थी, उसका नाम था ट्रीटी ऑफ पुरंदर। ये भी मराठास और किसके बीच में हुई थी, ये थी between Marathas and East India companies के कंपनी के बीच में। East India Company, E I C मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है। एंड इसने क्या किया था, इट मतलब cancel the treaty of Surat. Treaty of जो सूरत की ट्रीटी थी उसको इसने कर दिया था कैंसल, जो किसने, रघुनाथ राव ने पहले साइन की थी ब्रिटिशर्स के साथ। एंड ये हुई थी इन द ईयर 1776। ओके, एंड एक हुई थी हमारी treaty of Salbai, treaty of Salbai ये हुई थी हमारी इन द ईयर 1782 में। ट्रीटी ऑफ सलबाई हुई थी 1782 में। ये भी मराठास और किसके बीच में हुई थी, तो मराठास की तरफ से थे, कौन थे, महादाजी शिंदे।
महादाजी शिंदे एंड ब्रिटिशर्स की तरफ से कौन थे? गवर्नर जनरल थे, कौन थे? वॉरेन हेस्टिंग्स। इन दोनों के बीच में हुई थी ट्रीटी ऑफ सलबाई। तो इस ट्रीटी से क्या हुआ था? It ended the first Anglo Maratha war. जो पहली एंग्लो मराठा वार हुई थी ब्रिटिशर्स और मराठास के बीच में जो वार हुई थी उसको हम बोलते हैं एंग्लो मराठा वार। तो जो पहली एंग्लो मराठा वार को ख़त्म करने का काम किसने किया था, रुकवाने का काम, तो वो थी treaty of Salbai that was signed between Mahadaji Shinde and Warren Hastings of British East India Company. ठीक है, एंड एक और थी लास्ट में, that was treaty of Bassein. मैं नीचे लिख देता हूँ ट्रीटी ऑफ बसेन। ठीक है गाइस, ये हुई थी हमारी 1802 में। ठीक है, 1802 में हुई थी। ठीक है, एंड ये हुई थी between Bajirao two, Bajirao two and British East India Company के बीच में, ट्रीटी ऑफ बसेन। ठीक है, next question, which British governor introduce the subsidiary alliance in India. तो बताते ना कि सब्सिडरी अलायंस किसने इंट्रोड्यूस किया था इंडिया के, इंडिया के अंदर। तो सब्सिडरी अलायंस में क्या होता था, जो भी राजा इसको साइन कर लेता था तो उसको अपनी एक खुद की आर्मी रखने नहीं दी जाती थी। ठीक है, उसको बोलते थे कि अब अपनी आर्मी को उसको सस्पेंड करना पड़ता था और अपने राज्य में उसको ब्रिटिश आर्मी रखनी पड़ती थी। ठीक है, मतलब कोई भी अटैक करेगा या कोई भी कुछ काम होगा तो वो ब्रिटिश आर्मी देखेगी, आप नहीं देखोगे। और वो राजा मतलब अपने खुद के मतलब एक ब्रिटिशर्स का एक गुलाम टाइप ही हो जाता था कि क्योंकि वो अपने खुद के एक्सटर्नल अफेयर्स नहीं मैनेज कर पाता था, किसी बाहर के किसी और कंट्री या स्टेट से अपने रिलेशन से नहीं रख पाता था without the consent of British. ठीक है, तो वो था सब्सिडरी अलायंस। एंड इसको इंट्रोड्यूस किसने किया था इंडिया में? So in India it was introduced by Lord Wellesley. Lord Wellesley ने इसको इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में। एक सेकेंड, हाँ हो गया। It was introduced by Lord Wellesley, ठीक है, इन इंडिया। और जो पहली स्टेट थी, first state to sign subsidiary alliance, तो कौन सी वो पहली स्टेट थी जिसने सब्सिडरी अलायंस साइन किया था? ठीक है, तो वो थी हमारी Awadh, A V A D H, Awadh, in the year 1765। और लास्ट स्टेट थी जो जिसने सब्सिडरी अलायंस साइन किया था वो थे हमारे होलकर्स। ठीक है, इन द ईयर 1818। ठीक है, ये तो हो गया सब्सिडरी अलायंस। और भी कुछ पॉलिसीज़ थी, जैसे एक थी policy of ring fence. Ring fence, इसमें क्या होता था, इसमें ब्रिटिशर्स अपने जो इनके जो नेबर्स होते थे उनके टेरिटरी को क्या करते थे, प्रोटेक्ट करते थे, ताकि उनके ऊपर भी कोई हमला ना हो, मतलब to protecting the frontiers of their neighbours in order to protect their own frontiers. मतलब अगर हमारे ये मानते थे कि हमारा पड़ोसी सेफ रहेगा तो हम भी सेफ रहेंगे, ठीक है। तो एक पड़ोसी को मतलब उसके ऊपर जो भी अटैक होता था तो उसको प्रोटेक्ट करने का काम होता था पॉलिसी ऑफ रिंग फेंस के अंदर। एंड इसको इंट्रोड्यूस किसने किया था? इसको इंट्रोड्यूस किया था वॉरेन हेस्टिंग्स ने इंडिया के अंदर, ठीक है, वॉरेन हेस्टिंग्स, ठीक है। एंड एक होता था doctrine of lapse. Doctrine of lapse इसमें क्या होता था? इसमें ये होता था अगर कोई राजा जिसका मतलब कुछ का कोई नेचुरल हायर ना हो, तो राजा महाराजाओं में क्या होता था कि जो लड़का होता था ना, मतलब बड़ा लड़का होता था राजा का, उसके बाद वही राजा बनता था, ठीक है। और अगर मान लो किसी कंडीशंस में उनका कोई बड़ा लड़का नहीं हुआ, उनका कोई लड़का नहीं हुआ, तो वो क्या कर लेते, वो गोद ले लेते थे। लेकिन फिर अंग्रेज़ों ने क्या किया, उन्होंने लाई डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, तो बोला कि इसके अंडर अगर तुम्हारा कोई नेचुरल हायर नहीं हुआ तुम्हारी स्टेट का, मतलब कोई राजा का अगर कोई नेचुरल लड़का नहीं हुआ जो राजा बन सके, तो उसकी जो भी टेरिटरी थी उसके ऊपर अंग्रेज़ क्या कर लेते थे, कब्जा कर लेते थे। एंड इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था? सो, इसको इंट्रोड्यूस किया था लॉर्ड डलहौजी ने। एंड जो 1857 की जो रिवोल्ट हुई थी उसका एक बड़ा रीज़न था this doctrine of lapse. Okay, next question, novel Anand Math is written by. तो ये एक नोवेल है आनंद मठ, तो ये किसने लिखी है? तो it is written by Bankim Chandra Chatterjee. Bankim Chandra Chatterjee ने ये लिखी है। और एक और नोवेल है that is Devi Chaudhurani, ठीक है, ये भी किसने लिखी है? ये भी हमारे बंकिम चंद्र चटर्जी चटर्जी ने ही लिखी है। और जो हमारा नेशनल सॉन्ग है that is Vande Mataram, जो हमारा नेशनल सॉन्ग है इंडिया का, क्या है? वंदे मातरम, वो किसने लिखा है? वो भी हमारे बंकिम चंद्र चटर्जी ने ही लिखा है, ठीक है। Okay, next question, question number एक, एक क्वेश्चन गायब हो गया बीच में। Who was the governor general of India during the Sepoy Mutiny? तो जो सिपोई म्यूटनी मतलब जो हमारी रिवोल्ट हुई थी 1857 में, उसी को हम बोलते हैं सिपोई म्यूटनी या फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस जो हुई थी, तो वो थी 1857 में, जिसी को हम बोलते हैं सिपोई म्यूटनी। तो उस टाइम पे जो हमारे गवर्नर जनरल कौन थे इंडिया के, तो उस टाइम पे थे गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग।
Okay, and ये जो सिपाही म्यूटनी थी या रिवोल्ट हुई थी 1857, ये कब हुई थी? ये हुई थी टेंथ ऑफ मई 1857 को ये स्टार्ट हुई थी। एंड कहाँ से स्टार्ट हुई थी? It was started from Meerut. And ये भी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि कहाँ से शुरू हुई थी सिपाही म्यूटनी या रिवोल्ट ऑफ 1857। तो स्टार्ट हुई थी मेरठ से उन टेंथ ऑफ मई 1857। एंड उस टाइम तो गवर्नर जनरल थे इंडिया के, वो थे Lord Canning. Okay, next question, who gave, who was the first governor general of India? तो यहाँ हम बात कर लेते हैं गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की। तो ये ना काफ़ी कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो हाँ, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन होता है, तो आज के बाद वो कंफ्यूजन आपको नहीं होगा, ठीक है। तो मैं अभी आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले क्या होता था, हमारे पास होते थे गवर्नर ऑफ बंगाल, ठीक है। गवर्नर ऑफ बंगाल की एक पोस्ट बनाई गई थी और उसके अंदर पहले गवर्नर जो बने थे, फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल, वो बने थे हमारे रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, क्लाइव। फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ कि अंग्रेज़ों को ये नाम था ना जो गवर्नर ऑफ बंगाल, ये पसंद नहीं आया, तो उन्होंने सोचा कि चलो कुछ बदलाव करते हैं, ठीक है। तो उसके बाद आया था एक रेगुलेटिंग एक्ट। रेगुलेटिंग एक्ट आया था इन द ईयर 1773। तो इस रेगुलेटिंग एक्ट ने क्या किया, इस रेगुलेटिंग एक्ट ने क्या किया, गवर्नर ऑफ बंगाल का नाम बदल के इसने बोल दिया कि भाई अब तुम हो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ठीक है। गवर्नर का नाम बदल के उसको बना दिया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। और जो पहले first governor general of Bengal थे, ठीक है, तो वो कौन बने थे, वो बने थे वॉरेन हेस्टिंग्स, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद भी नहीं बोले कि नहीं यार अच्छा सा नहीं लग रहा, ठीक है। तो उसके बाद एक और एक्ट आया, दैट इज़ चार्टर एक्ट आया इन द ईयर 1833। तो इस चार्टर एक्ट ने क्या किया, इस चार्टर एक्ट ने गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का नाम बदल के गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, तो क्या किया इसको उन्होंने सोचा है थोड़ा सा कुछ और बड़ा सा नाम देते हैं इसको, ठीक है। तो उन्होंने उसको बना दिया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है, चार्टर एक्ट ने। और जो पहले गवर्नर जनरल थे इंडिया के, ठीक है, तो वो कौन बने थे, वो बने थे हमारे विलियम बेंटिक, ठीक है, विलियम बेंटिक। उसके बाद क्या हुआ गाइस, तो उसके बाद हुआ जो हमारी 1857 में हुई हमारी सिपोई म्यूटनी या रिवोल्ट ऑफ 1857। तो 1857 में हमारी हुई सिपोई म्यूटनी, ठीक है। उसके बाद आया हमारा एक 1858 एक्ट, ठीक है, 1858 एक्ट आया जिसने क्या किया, जिसने गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को बदल के उसको बना दिया विसरॉय ऑफ इंडिया, ठीक है। एंड जो पहले विसरॉय थे इंडिया के वो कौन थे, वो थे हमारे लॉर्ड कैनिंग। और 1857 के टाइम पे ये लॉर्ड कैनिंग, ये भाई साहब थे हमारे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। तो फिर 1858 एक्ट आया तो उसने क्या किया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को बन-, बना दिया विसरॉय ऑफ इंडिया, और जो कैनिंग थे उन्हीं को बना दिया था फर्स्ट विसरॉय ऑफ इंडिया। तो आ, आ, इसके बाद आपको इस साइड इन क्वेश्चन से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था हमारा, क्वेश्चन था first governor general of India कौन था। तो फर्स्ट गवर्नर जनरल थे हमारे विलियम, सॉरी विलियम बेंटिक थे, William Bentinck. Okay, next question, who gave the title of Raja to Ram Mohan Roy. तो जो बोलते हैं ना राजा राम मोहन राय, तो उनको राजा का टाइटल किसने दिया था गाइस? तो उनको राजा का टाइटल दिया था हमारे मुगल एम्परर थे अकबर टू, इन्होंने दिया था राजा का टाइटल इनको। ओके, और उन्होंने एक बनाई थी अमाइटी सभा, ठीक है। और अगर पेपर में ये आए अमाइटी सभा को किसने बनाई थी, तो it was formed by Raja Ram Mohan Roy. And कहाँ पे थी, यहाँ ये थी कलकत्ता में, Calcutta in the year eighteen forty fourteen, ठीक है। Next question, first Marathi newspaper Darpan was founded by. तो पहला एक तो क्वेश्चन हो गया आपका यहाँ पे, पहला मराठी न्यूज़पेपर कौन सा था, तो पहला मराठी न्यूज़पेपर था दर्पण। एंड इसके फाउंडर कौन थे, तो इसके फाउंडर थे हमारे बाल शास्त्री जाम्बेकर, ठीक है। और इनको बोलते हैं father of Marathi journalism, father of Marathi journalism इन्हीं को बोलते हैं बाल शास्त्री जाम्बेकर को। एंड ये पहला मराठी जर्नल वो था न्यूज़पेपर, ठीक है। Next question, Ramakrishna Mission was founded by. तो रामकृष्णा मिशन बताना है किसने किया था शुरू। तो गाइज रामकृष्णा मिशन का फाउंडर था स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद, ठीक है। एक थी हमारी all India trade union Congress, all India Trade Union Congress, ठीक है, ये बनी थी 1920 में और इसके फाउंडर थे एन एम जोशी, ठीक है। एक थी धर्म सभा, धर्म सभा, ठीक है, एंड ये बनी थी इन द ईयर 1830 एंड इसके फाउंडर थे राधा कांता देव, ठीक है। एंड जो रामकृष्णा मिशन थी उसके फाउंडर थे हमारे स्वामी विवेकानंद, ठीक है। और भी थी कुछ, जैसे एक थी ब्रह्मो सभा, ब्रह्मो सभा ये हुई थी हमारी इन द ईयर 1828 एंड इसके फाउंडर कौन थे? इसके भी फाउंडर थे हमारे राजा राम मोहन राय, ठीक है। एक थी तत्वबोधिनी सभा, तत्वबोधिनी सभा, ठीक है, and it was founded in 1839 और इसके फाउंडर थे हमारे देवेंद्र नाथ टैगोर, देवेंद्र नाथ टैगोर, ठीक है। एक थी हमारी सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी, ठीक है, servants of Indian society, Indian society, तो इसके फाउंडर थे, ये जो बनी थी ये बनी थी इन द ईयर 1905 एंड इसके फाउंडर थे गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। एंड एक न्यूज़पेपर था जिसका नाम था हितावादा, ये एक इंग्लिश न्यूज़पेपर था गाइस, इंग्लिश न्यूज़पेपर, एंड इसके फाउंडर थे हमारे यही थे गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। Next question, slogan go back to Vedas was given by, तो ये स्लोगन था वेदों की ओर लौटो, जिसको हिंदी में बोलते थे एंड इंग्लिश में बोलते थे गो बैक टू वेदास। तो ये स्लोगन किसने दिया था गाइस? तो ये स्लोगन दिया था हमारे दयानंद सरस्वती ने, ठीक है। एंड जो होता है हमारा आर्य समाज, पता हुआ ना आपको आर्य समाज, तो इसके फाउंडर थे हमारे कौन थे? इसके फाउंडर थे दयानंद सरस्वती, ठीक है। एक था अहमदिया मूवमेंट, अहमदिया मूवमेंट, ठीक है। अहमदिया मूवमेंट को किसने स्टार्ट किया था? इसको स्टार्ट किया था मिर्जा गुलाम आज़ाद, मिर्जा गुलाम आज़ाद ने इन द ईयर 1889। और कहाँ पे हुआ था ये start? It was started in Punjab, ठीक है, अहमदिया मूवमेंट। एंड एक था हमारा क्या था, एक नेक्स्ट रुको, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who is known the father of communal electorate in India? तो क्या है next question? Who is known as the father of communal electorates in India? तो कम्युनल इलेक्टोरेट्स मतलब क्या होता था इसमें, हर मतलब उसको जितने भी कम्युनिटीज़ के बेस्ड पे, मतलब जो इलेक्शंस होते थे वो उसको कम्युनिटीज़ को डिवाइड कर दिया जाता था। मतलब ये वाली कम्युनिटीज़ इनको वोट करेंगी, इनका अलग रिजर्वेशन वगैरह ये सब। तो वो जो कम्युनल इलेक्टोरेट्स थे, ठीक है, वो इंडिया में इसका फादर किसको माना जाता है? तो उन उसको माना जाता है लॉर्ड मिंटो को, ठीक है। एक आए थे Morley Minto reforms, Morley Minto reforms, ठीक है, और इसी में इंट्रोड्यूस किया गया था कम्युनल इलेक्टोरेट्स को, ठीक है। तो उसी के बाद माना जाता है लॉर्ड मिंटो को as the father of communal electorate in India, ठीक है। Next question, question number 15, who founded the famous Marathi newspaper Kesari? तो एक मराठी न्यूज़पेपर होता था केसरी, ये तो आपको पता भी होगा शायद। तो उसके फाउंडर थे, उसके फाउंडर थे बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। एंड इनको एक टाइटल मिला था, लोकमान्य तिलक इनको बोलते थे, लोकमान्य तिलक। इनको ये लोकमान्य तिलक का जो टाइटल था वो किसने दिया था? तो ये टाइटल इनको दिया था रविंद्रनाथ टैगोर ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ टैगोर फर्स्ट इंडियन थे जिनको मिला था Nobel prize for literature, first Indian and first Asian भी यही थे टू गेट नोबेल प्राइज। और किस फील्ड में मिला था? लिटरेचर में मिला था इनको, ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर को, ठीक है। एक था Indian home rule movement, Indian home rule movement, ठीक है। तो इंडियन होम रूल मूवमेंट इसको किसने स्टार्ट किया था? तो ये स्टार्ट किया था बाय एनी बेसेंट, एनी बेसेंट ने इसको स्टार्ट किया था इंडियन होम रूल मूवमेंट। और एक न्यूज़पेपर था that was New India newspaper, New India, ये एक न्यूज़पेपर था, ठीक है, न्यूज़पेपर। इसको भी किसने शुरू किया था? इसको भी शुरू किया था हमारे एनी बेसेंट ने। एंड इन्होंने एक बुक भी लिखी है एनी बेसेंट ने, जिसका नाम था wake up India, wake up India. तो ये बुक किसने लिखी है? ये बुक भी लिखी है किसने? एनी बेसेंट ने, ओके। एंड एक न्यूज़पेपर और था that is, जिसका नाम था कॉमनवेल्थ, कॉमनवेल्थ, ठीक है। ये क्या था? ये भी एक न्यूज़पेपर था, ठीक है, जिसको इंट्रोड्यूस किसने किया था? इसको फाउंड किया था बाय विलियम मॉरिस। ये एक ब्रिटिश जर्नलिस्ट थे विलियम मॉरिस, ठीक है, जिन्होंने न्यूज़पेपर स्टार्ट किया था Commonwealth. Okay, next question, book Indian Unrest is written by. तो ये बुक इंडियन अनरेस्ट ये बतानी है हमें, इसको किसने लिखा था। So guys this book was written by Valentina Cherol, ठीक है। एंड एनी बेसेंट की तो मैंने आपको बता दी क्या थी बुक थी एक इनकी, वेकअप इंडिया, ठीक है, इन्होंने लिखी थी वेकअप इंडिया, इन्होंने लिखी थी, ठीक है। एंड एक थी आ, बुक थी गोल्डन थ्रेशोल्ड जो लिखी थी सरोजिनी नायडू ने। गोल्डन थ्रेशोल्ड, थ्रेशोल्ड किसने लिखी थी? सरोजिनी नायडू ने। और ये, ये हमारी थी first women governor of India, governor थी इंडिपेंडेंट इंडिया की फर्स्ट वुमेन गवर्नर कौन थी? सरोजिनी नायडू। इन्होंने बुक लिखी थी गोल्डन थ्रेशोल्ड। एंड एक बुक थी इंडिया डिवाइडेड, इंडिया डिवाइडेड, ठीक है, ये बुक लिखी थी किसने? राजेंद्र प्रसाद ने, ठीक है। Okay, next question, question number 17, who founded Natal Indian Congress in South Africa. तो नेटल इंडियन कांग्रेस एक ऑर्गेनाइजेशन थी साउथ अफ्रीका में, तो इसको फाउंड किसने किया था गाइस? तो it was founded by Mahatma Gandhi in South Africa. तो यहाँ पे हम थोड़ा महात्मा गांधी के बारे में जान लेते हैं। तो महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका गए थे और उसके बाद वापस आए थे, return to India in the year 1950, 1915 में महात्मा गांधी इंडिया वापस आए थे। एंड ये भी एक हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है, देख रहे हो कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। So it was founded by Mahatma Gandhi, he return to India in 1915 from Africa, ठीक है। और अफ्रीका में ही इन्होंने फाउंड किया था नेटल इंडियन कांग्रेस को, ठीक है। एंड वहाँ पे इन्होंने एक न्यूज़पेपर भी शुरू किया था महात्मा गांधी ने ही, जिसका नाम था इंडियन ओपिनियन, इंडियन ओपिनियन, ठीक है। ये क्या था? ये एक न्यूज़पेपर था, newspaper, and it was started by Mahatma Gandhi in South Africa, ठीक है। Next question, question number 18, which was the Mahatma Gandhi's first public appearance after returning from South Africa. तो अभी मैंने बताया कि साउथ अफ्रीका से हमारे गांधी जी आए थे इन द ईयर 1915 में। तो उसके बाद इंडिया के अंदर जो इनकी पहली फर्स्ट पब्लिक अपीयरेंस थी तो वो कौन सी थी? तो वो थी हमारे at the inauguration of Banaras Hindu University. And ये भी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ठीक है। एक था चंपारण सत्याग्रह इन्होंने शुरू किया था, इन्होंने कई चीज़ें शुरू की थी। चंपारण सत्याग्रह जिसको इंडिगो रिवोल्ट भी बोलते हैं, इंडिगो जो इंडिगो फार्मर्स से रिलेटेड था, ठीक है, जो हुआ था इन द ईयर 1917, ठीक है। एंड ठीक है, चंपारण सत्याग्रह। एक हुआ था खेड़ा सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह ये कब हुआ था? ये हुआ था इन द ईयर 1918 एंड कहाँ पे? गुजरात में, गुजरात में खेड़ा सत्याग्रह। एक हुई थी अहमदाबाद मिल स्ट्राइक, तो अहमदाबाद मिल स्ट्राइक ये हुई थी हमारी इन द ईयर 1918, ठीक है, अहमदाबाद में, ठीक है। तो ये जो था चंपारण सत्याग्रह, इसको ये था, इसको हम बोलते हैं first civil disobedience movement, first civil disobedience movement, obedience movement जो का था हमारा 1917 में, ठीक है। और जो खेड़ा सत्याग्रह हुआ था, ठीक है, खेड़ा सत्याग्रह ये था हमारा first non cooperation movement, first non cooperation movement, ठीक है। उसके बाद हुआ था हमारा एक second non cooperation movement, second non cooperation movement ये कब हुआ था? तो ये हुआ था इन द 1920 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। एक हुआ था हमारा second civil disobedience movement, second civil disobedience movement ये हुआ था इन द ईयर 1930, जो मतलब क्या हुआ था, दांडी मार्च जो हुआ था हमारा, ठीक है, दांडी मार्च जो दांडी साबरमती से लेकर दांडी तक जो महात्मा गांधी ने मार्च किया था, तो उसको बोलते हैं second civil disobedience movement, that was in year 1930, ठीक है। एंड जो इनकी फर्स्ट पब्लिक अपीयरेंस थी that was inauguration of B H U, B H U मतलब बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। एंड इसका फाउंडर कौन था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का? तो इसका फाउंडर थे, वैसे तो तीन चार लोग थे पर हमें दो मेन ही याद करने हैं। तो इनके फाउंडर थे Annie Besant, Annie Besant and Madan Mohan Malaviya. Okay, next question, question number 19, Jallianwala Bagh massacre was happened on. तो जलियांवाला मैसेकर जो हुआ था, so it was happened on thirteen of April 1919, इसको ये हुआ था जलियांवाला। एंड उस टाइम पे इंडिया के जो वॉइस रॉय थे, विसरॉय या वाइस रॉय जो भी बोल लो, ठीक है, वो थे हमारे लॉर्ड चेल्म्सफोर्ड, ठीक है, okay. Next question, question number 20, book why I am an atheist is written by. तो ये एक बुक थी that is why I am an atheist, so it was written by Bhagat Singh. ठीक है, भगत सिंह के द्वारा लिखी गई थी। एंड एक थी Naujawan Bharat Sabha, Naujawan Bharat Sabha, it was also founded by Bhagat Singh and इन्होंने इनकी एक बुक थी why I am an atheist. ठीक है, next question, question number 21, when did Simon Commission arrived India? ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो साइमन कमीशन, तो जो अगर बात करें अपॉइंट कब हुआ था, तो अपॉइंट हुआ था हमारा इन द ईयर 1927 में appointed, it was appointed in the year 1927। ठीक है, एंड जो इंडिया में कब आया था, ये इंडिया में आया था इन द ईयर 1928 फरवरी में आया था। और ये किस लिए था, ये था हमारा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था एक हमारा इन द ईयर 1919 में। ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसी को मतलब उसी के बारे में चेक करने के लिए कि इंडिया में कैसा चल रहा है, आगे रिफॉर्म्स कर सकते हैं नहीं, तो उसी के रिगार्डिंग ये आया था, that is Simon commission, जो इंडिया में इसका काफ़ी विरोध हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये एक 7 मेंबर्स कमेटी थी और जिसका हेड कौन थे, sir way-, sir Simon John, sir John Simon. ठीक है, question number 22, was the viceroy of India during the August offer. तो एक हमारा अगस्त ऑफर आया था इन द ईयर 1940, 1940 में एक अगस्त ऑफर आया था। ठीक है, तो उस टाइम पे इंडिया के वाइसरॉय कौन थे गाइस, तो उस टाइम पे इंडिया के वाइसरॉय थे हमारे <coughs> हाँ, एक सेकंड, तो ये आया था इन द ईयर 1940, सॉरी, तो उस टाइम जो इंडिया के वॉइसरॉय थे वो थे हमारे लॉर्ड लिनलिथगो। ठीक है, एंड उस टाइम जो प्राइम मिनिस्टर थे यूके के, प्राइम मिनिस्टर यूके के, वो थे Winston Churchill, Winston Churchill. Okay, एक आया था क्रिप्स मिशन, क्रिप्स मिशन आया था मार्च 1942 में, 1942 में। ठीक है, एंड उस टाइम पे वाइसरॉय कौन थे, उस टाइम पे भी वाइसरॉय यही थे हमारे Lord Linlithgow, and prime minister भी उस टाइम पे यही थे, कौन थे, विंस्टन चर्चिल। ठीक है, ओके, एक हुआ था हमारा क्विट इंडिया मूवमेंट, क्विट इंडिया मूवमेंट जो स्टार्ट किया था हमारा महात्मा गांधी ने, कब स्टार्ट किया था? एट्थ ऑफ अगस्त 1942 में। इसके बारे में आगे क्वेश्चन मैंने आगे इंक्लूड किया है, ठीक है। तो वो क्या क्वेश्चन है? Gowalia Tank Maidan also known as August Kranti Maidan is at. तो ये एक गोवालिया क्रांति मैदान, तो ये है हमारा मुंबई में। तो क्या हुआ था, जो हमारा हुआ था क्विट इंडिया मूवमेंट, जो हमारा क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था स्टार्टेड बाय महात्मा गांधी, ठीक है, जो स्टार्ट हुआ था हमारा on the eighth of August 1942। तो यहाँ पे गांधी जी ने एक कॉल दिया था, that was do और डाई, करो या मरो, बाय गांधी, महात्मा गांधी जी, ठीक है। ये कॉल दिया था डू और डाई का। एंड ये कहाँ पे दिया था? ये दिया था हमारा अगस्त क्रांति मैदान से, अगस्त क्रांति मैदान से, that is in Mumbai, okay. And एक थी हमारी अरुणा असफ अली, एक लेडी थी अरुणा असफ अली, जिनको बोलते हैं grand old, grand old lady of quit India movement. Okay, next question, बस आ, कुछ ही क्वेश्चन और बचते हैं। Who was the prime minister of UK during August 1947, या अगस्त 1947 बोल लो, या ये बोल लो कि जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था तो प्राइम मिनिस्टर कौन थे ब्रिटेन में? तो वो थे हमारे क्लीमेंट एटली, ठीक है, क्लीमेंट एटली उस टाइम पे थे प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। एक आया था हमारा cabinet mission plan, cabinet mission plan कब आया था? ये आया था in the year February 1946। And जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जो हमारी बनी थी वो इसी कैबिनेट मिशन प्लान के उस पे बेसिस पे बनी थी। तो ये जब कैबिनेट मिशन प्लान आया था तो उस टाइम पे यू, यूके के प्रेसिडेंट, मतलब सॉरी यूके के प्राइम मिनिस्टर वो थे हमारे यही क्लीमेंट एटली ही, क्लीमेंट एटली, ठीक है। एंड उस टाइम जो विसरॉय थे इंडिया के वो कौन थे? वो थे हमारे लॉर्ड वेवल, ठीक है। फिर एक आया था माउंटबेटन प्लान, जिसको हम पार्टीशन प्लान भी बोलते हैं, जिसने इंडिया और पाकिस्तान का किया था पार्टीशन बिफोर इंडिपेंडेंस, ठीक है। तो उस टाइम पे इंडिया के वाइसरॉय कौन थे? तो वाइसरॉय थे उस टाइम पे माउंटबेटन। इनको स्पेशल इसी काम के लिए भेजा था कि जाओ और इंडिया और पाकिस्तान का पार्टिसिपेशन करो, मतलब पार्टीशन करो, सॉरी पार्टीशन, ठीक है। एंड तो पार्टी प्राइम मिनिस्टर थे वो कौन थे? यही थे क्लेमेंट एटली।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, बस पाँच और छः क्वेश्चन ही बचे हैं। Who gave the title of Mahatma to Mohandas Karamchand Gandhi? तो जो हम अपने गांधी जी को बोलते हैं महात्मा गांधी, तो हमें बताना है ये जो टाइटल है उनको मिला था, ये किसने दिया था महात्मा का? तो गाइज ये टाइटल दिया था हमारा रविंद्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को, ठीक है। एंड फादर ऑफ नेशन का जो टाइटल है, जो फादर ऑफ नेशन हम बोलते हैं गांधी जी को, फादर ऑफ नेशन, ठीक है, टाइटल किसको बोलते हैं हम? महात्मा गांधी को, गांधी जी को बोलते हैं। तो ये टाइटल किसने दिया था उनको? तो ये दिया था हमारा सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस जिनकी हम जयंती बन, अभी मनाते हैं ना, जिनकी मतलब एनिवर्सरी अभी रिसेंटली गई है, कब गई है? ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को, ठीक है, जिसको अब हम मनाते हैं पराक्रम दिवस, पराक्रम दिवस, ठीक है। Okay, next question, question number twenty six, the book Golden Threshold is written by, already मैं आपको बता चुका हूँ किसने लिखी थी, और रिटन बाय सरोजनी नायडू, जो थी हमारी first women governor of India, ठीक है। Question number twenty seven, who is known as Indian Manu? तो अनु मनु, तो मनु क्या ना, तो इनको जो ये मनु थे इनको माना जाता है greatest law giver of history, जो हिस्ट्री के ग्रेटेस्ट लॉ गिवर हैं, कानून को देने वाले, तो वो इनको कंसीडर किया जाता है। तो इंडियन मनु किसको कंसीडर किया जाता है, तो आप खुद ही अमेज, आप खुद ही आप पता लगा सकते हो कि जो हमारे बी आर अंबेडकर हैं, ठीक है, जिनको हम बोलते हैं हमारे मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशन की ड्राफ्ट कमेटी थी जिसके हेड थे, ठीक है, तो बी आर अंबेडकर इन्हीं को हम बोलते हैं इंडियन मनु, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन आए who is considered as the greatest law giver in the history, तो वो थे हमारे कौन? Manu. Okay, question number twenty, आगे पीछे और रखें क्या, छोड़ो रहने दो आगे पीछे। Bharat Ratna has been has been awarded to only two foreign nationals, one is Nelson Mandela and other is. तो जो हमारा भारत रत्न है, जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, वो अब तक दो फॉरेनर्स को ही मिला है, ठीक है। तो एक तो वो मिला है नेल्सन मंडेला को, ठीक है, और दूसरा मिला है वो मिला है खान अब्दुल गफ़र खान को, जिनको बोला जाता है फ्रंटियर गांधी भी इनको बोला जाता है, फ्रंटियर गांधी भी इनको बोला जाता है, ठीक है। और पहले एक मिला है नेल्सन मंडेला को, जिनकी एक बुक भी है, इनकी बुक का नाम है long walk to freedom, long walk to freedom, ठीक है, नेल्सन मंडेला की ये बुक है। Okay, question number 29, Who was the Viceroy of India when the Indian National Congress was founded in 1885? तो जो हमारी इंडियन नेशनल कांग्रेस है it was founded in 1885, ठीक है। तो इसके फाउंडर कौन थे, सबसे पहले तो जान लेते हैं फाउंडर के बारे में। तो जो इसके फाउंडर थे वो थे हमारे ए ओ ह्यूम, ठीक है। ए ओ ह्यूम हमारे जो फाउंडर थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, ठीक है। तो ये फाउंडर कब हुई थी फाउंड? इन द ईयर 1885 में हुई थी, ठीक है। जो इनका फर्स्ट सेशन हुआ था, सेशन बाद में करेंगे, तो उस टाइम, उस टाइम पे जो इंडिया के वाइसरॉय थे वो थे हमारे लॉर्ड डफरिन, ठीक है, वो थे हमारे लॉर्ड डफरिन हुए थे, ठीक है। एंड फिर हुआ था इनका एक सेशन, सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन कब हुआ था? इन द ईयर 1896 में हुआ था, ठीक है। कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता में, कलकत्ता में। एंड इसका जो प्रेसिडेंट थे वो थे हमारे आर एम सयानी। एंड यहाँ पे क्या हुआ था इस सेशन के दौरान, जो हमारा नेशनल सॉन्ग है वंदे मातरम वो ग-, गाया गया था, वो यहाँ पे क्या गया था, गाया गया था, ठीक है। अ, जो एक सेशन हुआ था 1905 में, ठीक है, एक सेशन हुआ था 1905 में, ठीक है, कहाँ पे? बनारस में। एंड 1905 में ही हुआ था हमारा बंगाल का पार्टीशन। और बंगाल का जो पार्टीशन हुआ था वो किसने किया था? वो किया था हमारे लॉर्ड कर्जन ने। लॉर्ड कर्जन कब हुआ था? 1905 में। एंड 1905 में ही एक इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ था, ठीक है, कहाँ हुआ था? बनारस में, ठीक है। एंड इसको प्रेसाइड किसने किया था? तो इसके प्रेसिडेंट थे गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। एक सेशन हुआ था 1906 में, जिसमें पूर्ण, अ, 1906 में हुआ था, कहाँ पे हुआ था? अ, कलकत्ता में, ठीक है, जिसमें पूर्ण स्वराज की डिमांड रखी गई थी। Purna Swaraj was demanded in 1906 Indian National Congress session, जो कहाँ पे हुआ था? वो हुआ था पूना में, सॉरी कोलकाता में। एंड जो इसको प्रेसाइड किसने किया था? इसको प्रेसाइड किया था दादा भाई नारोजी ने, दादा भाई नारोजी, ठीक है। एंड एक हुआ था हमारा 1907 में, 1907 में जो हुआ था, क्या हुआ था, जो सूरत स्प्लिट हुई थी, एक सूरत स्प्लिट हुई थी वो 1907 में ही हुई थी, ठीक है, हुई थी। एक हुआ था हमारा सेशन, इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ था 1911 में। कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था लखनऊ में। और यहाँ पे क्या गया था, जन गण मन वाज जन गण मन जो हमारा नेशनल एंथम है वो गाया गया था लखनऊ में, ठीक है। एंड इसके प्रेसिडेंट कौन थे? तो इसके प्रेसिडेंट थे बी एन धार, ठीक है। एंड एक जो लास्ट जानना है आपको यहाँ से क्या हुआ था, और twenty six of January 1930 पहला इंडिपेंडेंस डे मनाया गया था, ठीक है। ट्राई कलर वाज होस्टेड, जो ट्रिकलर है, ठीक है, वो लहरा गया, लहराया गया था कहाँ पे, on the bank of Ravi river in Lahore, ठीक है। एंड इसी वजह से जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट हुआ था on twenty six of January 1950, तो 26 जनवरी का दिन इसीलिए सिलेक्ट किया गया था, ठीक है। तो वो हमारा जो कांग्रेस वाला जो मैंने आपको बताना था वो आपको बता दिया है, ठीक है। ना 1805 में it was founded by A O Hume, उस टाइम पे हमारे वाइस रॉय थे लॉर्ड डफरिन, ठीक है। ये बाकी हमने सेशंस भी कवर कर लिए हैं। Next question, question number 13 is the last question for today. क्या है question? Who among the following killed the General Michael O'Dwyer, the person behind Jallianwala Bagh massacre? तो जो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, सबसे पहले तो हमने बताया ना, वो कवर किया, वो कब हुआ था, तो ये हुआ था ऑन थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल, ठीक है, नाइनटीन नाइनटीन में, 1919 में ये हुआ था। लॉर्ड चेल्म्सफोर्ड जो इंडिया के वॉइस रॉय थे उस टाइम पे, ठीक है, एंड जनरल माइकल ओडवायर जिसने गोलियां चलवाई थी लोगों पे, यही था वो जनरल, एंड जिसको मारा था किसने, killed by Udham Singh. So that's all for today, ठीक है। हाँ, एक था जो इंडिया में जो सती प्रथा थी, सती, उसको एबोलिश करने का काम किसने किया था, सती, तो इसको एबोलिश करने का काम किया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, ठीक है। तो ये था हमारे Modern Indian History के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस थे, प्लस जो भी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो आ सकते हैं आने वाले टाइम में, ठीक है, ये सब हमने कवर किए हैं। सो बस आपको क्या करना है, बस वीडियो देखना, डाउनलोड कर लेना वीडियो को और नोट्स बनाना, ठीक है।
एंड बस करते रहो रिवाइज, ठीक है। कल हम मैथ्स कर लेंगे जिसमें हम पढ़ेंगे percentage, profit and loss and discount, ठीक है, जिससे अराउंड फाइव क्वेश्चंस हमारे आते हैं, ठीक है। And time and work, time and distance, boat problem, train problems, ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। तो इन्हीं सारे टॉपिक्स को मिला के आपके लगभग दस से ग्यारह क्वेश्चन, बारह क्वेश्चंस आपके बन जाते हैं मैथ्स में, ठीक है। अगर वो वीडियो नहीं देखी है आपने तो वो देख लेना, मैथ्स के नाम से एक प्लेलिस्ट होगी जहाँ मैंने कवर किया है, ठीक है। एक वीडियो में मैं आपकी रीजनिंग कर, कवर करवा दूंगा, एक वीडियो में हम मैं आपके इंग्लिश कवर करा दूंगा, जितने भी मतलब जिस टाइप से क्वेश्चंस आपके आते हैं, ठीक है। Okay, thank you, bye bye, take care. And ये वाली पीडीएफ है, I will upload this PDF on Telegram, ये है अपना Telegram channel, you guys can join, ठीक है। यहाँ से आप ये पीडीएफ जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। And this is the Instagram, Instagram भी इसी नाम से है, ठीक है, वहाँ पे आप फॉलो भी कर सकते हैं, ठीक है। Thank you, take care and bye.